हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त प्रदीप और आज की इस वीडियो में हम पढ़ने जा रहे हैं विज़न के बारे में। लास्ट वीडियो में हमने पढ़ा था strategic management का इंट्रोडक्शन, तो जिन लोगों ने अभी तक इंट्रोडक्शन नहीं देखा है प्लीज़ वो एक बार जाकर देख लीजिए। मैंने शॉर्ट ट्रिक्स, शॉर्ट एब्रीविएशन का यूज़ किया हुआ है जिससे कि आपको जल्दी से लर्न हो जाएगा, समझने में आसानी भी होगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं विज़न। विज़न क्या है? देखिए, vision is a statement of the future. Vision एक स्टेटमेंट ऑफ फ्यूचर है। मैंने यहाँ पर हाईलाइट कर रखा है कीवर्ड्स को, ठीक, ये बात ध्यान रखनी है आपको। और vision is just like a dreams, जैसे हम लोगों के ड्रीम्स करने की हमें ये काम करना है और उस काम तक किस तरीके से पहुँचना है, ये हम डिटरमाइन करते हैं। तो उसी तरीके से ऑर्गेनाइजेशन भी क्या करता है, ऑर्गेनाइजेशन भी कुछ विजन्स होते हैं उनके भी कि ऑर्गेनाइजेशन को कहाँ तक पहुँचना है, किस पर काम करना है, जिससे कि आगे मैक्सिमाइज क्या कर सके, प्रॉफिट अर्न कर सके। मेन पर्पस यही होता है, कस्टमर की नीड्स को सेटिस्फाई करना। Okay, so next is it articulates the basic characteristics that shape organisation strategy. यानी कि आर्टिकुलेट्स मतलब ये स्पष्ट रूप से बताता है, यानी कि डिस्क्राइब करता है, क्या बेसिक कैरेक्टरिस्टिक्स को डिस्क्राइब करता है जो कि ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रेटजी को शेप देते हैं। नेक्स्ट है it indicates where the organisation is headed and what it intends to be. एक तरीके से कहा जाए तो कहाँ पर है और कहाँ जाना है, इस ये डिफाइन करता है, ठीक है। तो यानी कि तीनों को मिलाकर यहाँ पर कीवर्ड्स याद रखने हैं। क्या विजन जो है वो फ्यूचर पे डिपेंड करता है, शेप आइडेंट शेप देता है ऑर्गेनाइजेशन को और उसकी ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रेटजी है उनको, और इंडिकेट करता है क्या कि वो कहाँ पर है और कहाँ जाना है, ये सारी बातें। नेक्स्ट है हमारा स्ट्रेटजी फॉर्मुलेशन। स्ट्रेटजी फॉर्मुलेशन को मैंने देखिए कैटेगराइज कर रखा है mission, vision, objectives and goals. ये बातें ध्यान रखनी है। तो ये जो है चारों क्या है, is the most important step of strategic management model का जो है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट स्टेप्स हैं। They provide the direction to the organisation for movement in future. ये डायरेक्शन प्रोवाइड करते हैं ऑर्गेनाइजेशन को फ्यूचर में, ठीक, यानी कि किस रास्ते पर जाना चाहिए, ये रास्ता सही है या ये रास्ता, दो अल्टरनेटिव्स या फिर कितने भी अल्टरनेटिव्स होते हैं वो हमें डिफाइन करने होते हैं, यानी कि वो हमें चूज करने होते हैं, ठीक, कि किस डायरेक्शन में जाया जाए, ये सब बताते हैं हमें। ओके, तो ये चारों याद रखने हैं, मैंने ये आपकी मॉड्यूल से ही लिया हुआ है। तो देखिए नेक्स्ट है हमारा विजन कंक्लूड। विजन में क्या-क्या आता है, तो यहाँ पर मैंने एक शॉर्ट एब्रीविएशन लिया है SIP, S I P SIP. Okay, तो vision provide a road map to company's future.
विजन प्रोवाइड करवाता है क्या? Companies road map to companies future, यानी कि एक रोड मैप की तरह काम करता है। जिस तरीके से आपको किसी, जैसे हमारा गूगल मैप काम करता है, हमें किसी डेस्टिनेशन पर पहुँचना होता है तो और हमें मालूम नहीं है तो रास्ता बताता है। तो सेम थिंग विज़न भी क्या करता है, विज़न जो है वो हमें हेल्प करता है कंपनीज के फ्यूचर यानी कि जो स्ट्रेटजी है उनको पूरी करने के लिए, एक रोड मैप की तरह काम करता है, यानी कि ये बताया गया है। पी फॉर प्रोवाइड हो जाएगा यहाँ पर। Then S, S की बारी आई थे तो यहाँ पर है स्पेसिफाई करता है क्या अबाउट कंपनीज इंटेंशन, कि कंपनी के क्या इंटेंशन है एंड कैपेबिलिटीज हैं to adopt to new technologies. Okay, next है स्पेसिफाइज मैनेजमेंट पॉलिसी को स्पेसिफाई करता है towards company and society, customer और सोसाइटी को लेकर, और इंडिकेट करता है क्या the, the kind of company management, किस तरीके की मैनेजमेंट है कंपनी में, is trying to create for future, future में उस तरीके उसको क्रिएट करना। तो देखिए S S I P SIP मैंने डिफाइन कर रखा है, तो आप क्या कर सकते हैं, specify about company intention, then specify management policies, indicates the kind of company is trying to create for future and provide a road map to company's future. इस तरीके से आप याद कर सकते हैं, ठीक है। ये शॉर्ट एब्रीविएशन हो जाएगा आपके लिए। नेक्स्ट है हमारे पास a strategic vision. Strategic vision क्या है? स्ट्रेटेजिक विजन देखिए, strategic vision it describe management's aspirations for the future. ये है एक एस्पिरेशंस है, यानी कि मैनेजमेंट एस्पिरेशन को डिस्क्राइब करता है जो फ्यूचर में काम आ सके। It describe the company's strategic course and long term direction. ये लॉन्ग टर्म डायरेक्शन देता है कंपनी स्ट्रेटेजिक को। वेल कंसीव्ड विजन्स है आर डिस्टिंक्शन एंड स्पेसिफिक. बहुत ही अच्छी तरीके से जो भी स्पेसिफिक है और जो डिस्टिंक्टिव है उनको डिफाइन करता है, बताता है। They avoid generic feel good statement, ये अवॉइड करते हैं जेनरिक और फील गुड स्टेटमेंट्स को। तो यहाँ पर मैंने कीवर्ड्स दे रखे हैं, management aspiration, company strategic course, distinction specific, avoid generation, इस तरीके से आपको करके ये याद कर लेना है। सो I hope आप लोग को अच्छे समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है हमारे पास three elements, three elements of strategic vision. Three elements हैं, मैंने यहाँ पर कीवर्ड्स लिख रखे हैं। सबसे पहले फॉर्मिंग, यूजिंग एंड कम्युनिकेटिंग। तो फॉर्मिंग ऑफ विजन स्टेटमेंट में क्या है, थ्री डेट डिफाइंस, जो कि डिफाइन करता है क्या, what business the company present, presently is in.
यानी कि what business the company presently is in, कहाँ पर है बिजनेस, who we are, हम कौन हैं, and where we are now, और हम कहाँ हैं अभी, ठीक है। तो कंपनी यानी कि फॉर्मिंग अ मिशन में क्या होता है, जब हम फॉर्म करते हैं तो ये तीनों बातों को ध्यान में रखना होता है कि बिजनेस प्रेजेंटली अभी कहाँ है, हम कौन हैं और अभी हम कहाँ हैं, where we are now. Okay, next है हमारा, मैंने यहाँ पर वर्ड दे रखा है यूजिंग। यूजिंग के लिए क्या, यूजिंग this mission, इस मिशन को यूज किया जाता है statement as a base to define long term path by indicating choices about where we are going. ठीक है, ये ये बताता है कि हम कहाँ जा रहे हैं, चॉइसेस को डिफाइन करता है मिशन को यूज करके, इंडिकेट करता है हमारे चॉइसेस को। नेक्स्ट फिर इसको क्या करता है, कम्युनिकेट करता है। Communicating about strategic vision in clear and committed terms, जो टर्म्स होती है उनके बिहाफ पर ये कम्युनिकेट करता है। यानी कि तीन बातें याद रखनी है, फॉर्मिंग, यूजिंग एंड कम्युनिकेटिंग। ठीक है, एलिमेंट्स को लेकर मैं यहाँ पे मार्क कर देता हूँ, ये बात आपको कीवर्ड्स ध्यान रखने हैं। नेक्स्ट देखिए purpose of strategic vision. Purpose क्या है, पर्पस के लिए मैंने एब्रीविएशन बनाया हुआ है यहाँ पर, आईपीसीसी या फिर पिक, पीआईसी पिक हो सकता है, double P I double C pick, and यहाँ पर आईपीसीसी, पी डबल लेना है, आईपीसीसी भी कर सकते हैं आप। आई फॉर हो जाएगा identify the need of changing from existing direction और products it stated in vision statements. Okay, then P for जाएगा provide the direction like promote entrepreneurship. Okay, then P for ये मैंने बता ही दिया आपको, और C for create passionate environment and create creativity like. तो ये इस तरीके से आप एब्रीविएशन का यूज़ करके वन वन लाइनर है आंसर्स याद कर सकते हैं। काफ़ी ज़्यादा इजी होगा याद करने में, और I hope आप लोगों को ये अच्छे समझ में आ रहा होगा जो भी मैंने लिखा हुआ है। अगर आपको नोट्स की ज़रूरत होती है तो आप लोग मुझे मैसेज कर सकते हैं व्हाट्सएप पर। एंड कुछ ही दिनों में मैं इसकी एक पॉकेट बुक भी रिलीज़ करने वाला हूँ, तो उसका मैं आपको कंफर्मेशन दे दूँगा जब भी रिलीज़ होगी। वैसे इसी मंथ में ही रिलीज़ करने वाला हूँ मैं। सो, आज की वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट क्लास में हम पढ़ेंगे इसके आगे फर्दर मिशन के बारे में भी पढ़ना है हमें, तो वो देखेंगे किस तरीके से मिशन है। Then अच्छा, एक टॉपिक रह गया है, ज़रा मैं वो भी कंप्लीट करवा दूँ यहाँ पर। बेनिफिट, ये विज़न का लास्ट टॉपिक है। Benefit of having a vision, क्या बेनिफिट्स हैं विज़न के होने से।
What benefit of having a vision explain, मैंने यहाँ पर क्वेश्चन भी जो है पुट कर रखा है एक, व्हाट बेनिफिट, क्या बेनिफिट है विजन के होने से, एक्सप्लेन करना है। तो यहाँ पर देखिए कॉमन सा वर्ड है एक गुड विजन। गुड विजन देखिए, good vision, good vision, good vision, good vision, हर एक पॉइंट आउट कर रखा है मैंने यहाँ पर। ओके, इस तरीके से पॉइंट करके ही आपको आंसर लिखना होगा, काफ़ी अच्छे मार्क्स आएंगे फिर आपके। Good vision are inspiring and exhilarating, मतलब गुड विजन जो है इंस्पायरिंग होता है और एक्सिलरेट करता है, यानी कि हमारे पॉइंट ऑफ व्यूज़ को रिगार्डिंग बेनिफिशियल जो है हमारे ऑर्गेनाइजेशन के लिए। Good vision helps in creation of a common identity and a shared sense of purpose. ये भी याद र-, ध्यान में रखनी है ये बात है, क्रिएशन कॉमन आइडेंटिटी, ठीक है। कुछ कीवर्ड्स हैं जो कि यहाँ पर अंडरलाइन कर लेने हैं। Good visions are competitive, original and unique. Good visions are faster, foster risk and, and experimentation. Good visions foster long term thinking. Good vision represents discontinuity and step function. इस तरीके से आप अच्छे से याद कर सकते हैं। होपफुली आपको याद भी हो जाएगा। Good vision like this, good vision ये है, गुड विजन वो है। इस तरीके से आप अपने आप से ही क्वेश्चन अराइज करके कर सकते हैं। तो विजन जो टॉपिक था मैंने पूरा कंप्लीट करवा दिया है यहाँ पर। नेक्स्ट क्लास में हम मिशन के बारे में पढ़ेंगे। I hope आपको अच्छे से समझ में आया होगा। एंड जो न्यू व्यूअर्स हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। एंड अगर आपको वीडियोस पसंद आई है तो प्लीज़ कमेंट में ज़रूर लिखिए, लाइक कीजिए, share करना ना भूलिए। So thank you so much guys, thank you so much for watching my videos.